जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Career Point पर। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए SSC GD परीक्षा 2023 के एग्जाम के लिए बहुत ही बेहतरीन टेस्ट लेकर आए जीके जीएस का। दोस्तों ये हमारा टेस्ट आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाला है, तो इस टेस्ट को आप लोग लास्ट तक लगाएंगे। प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लगाना। दोस्तों पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और साथ में आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आप पहली बार आए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। देखिए दोस्तों, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? तो दोस्तों कौन है? अनाईमुदी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। ऑप्शन बी अनाईमुदी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा, याद रखना। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है चाय की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? दोस्तों भारत में सबसे अधिक चाय का उत्पादन कहाँ होता है? तो याद रखना असम राज्य में भारत में सबसे अधिक चाय होती है और चाय की खेती के लिए उत्तम मिट्टी होती है कौन सी? तो याद रखिएगा लेटराइट मिट्टी होती है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। चाय में उत्तेजित पदार्थ होता है थीन, याद रखना क्या होता है? थीन होता है। और भारत में सबसे अधिक कहाँ? तो याद रखना असम में चाय का उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है वृद्ध गंगा किस नदी को कहा जाता है? वृद्ध गंगा निम्न में से किस नदी को कहा जाता है? तो याद रखना गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है। ऑप्शन डी गोदावरी नदी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो याद रखना कावेरी नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। ऑप्शन सी कावेरी नदी राइट आंसर होगा, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है? मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? क्या कहलाता है? तो याद रखना pedology. Option B right answer का मिट्टी का अध्ययन पेडोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट देखिए, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप पर स्थित है? भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप पर स्थित है? तो याद रखना बैरन द्वीप पर। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहां पर है? बैरन द्वीप पर स्थित है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है सोमपेंस जनजाति कहाँ के निवासी हैं? सोमपेंस जनजाति कहाँ के निवासी हैं? तो याद रखना निकोबार द्वीप के निवासी हैं। ऑप्शन बी निकोबार द्वीप आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, चलिए देखिएगा न्यू मूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? न्यू मूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना बंगाल की खाड़ी में स्थित है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा बंगाल की खाड़ी आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा भारत का कौन सा द्वीप प्रवाल निर्मित है? भारत का कौन सा द्वीप प्रवाल निर्मित है? तो याद रखना लक्षद्वीप भारत का प्रवाल निर्मित है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा लक्षद्वीप आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा दोस्तों भारत का रूर किस पठार को कहा जाता है?
भारत का रूर किस पठार को कहा जाता है? तो याद रखना छोटा नागपुर पठार। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, छोटा नागपुर पठार को भारत का रूर कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, छोटा नागपुर पठार, याद रखना। नेक्स्ट है, जहां पर आज हिमालय पर्वत है वहां पहले कौन सा सागर था? जहां पर आज हिमालय पर्वत है वहां पहले कौन सा सागर था? तो याद रखना टेथिस सागर। कौन सा सागर? टेथिस। ऑप्शन डी आपका इस क्वेश्चन के लिए टेथिस सागर है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है, हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? तो याद रखना वलित पर्वत है। हिमालय एक वलित श्रेणी की पर्वतमाला है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, वलित पर्वत आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? कौन सी नदी है जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? तो दोस्तों ताप्ती नदी और नर्मदा नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती। कावेरी नदी है ये डेल्टा का निर्माण करती है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका इस क्वेश्चन के लिए दोनों ए और बी, ताप्ती और नर्मदा नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, याद रखिएगा। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, धुआंधार जलप्रपात किस नदी में गिरता है? धुआंधार जलप्रपात निम्न से किस नदी में गिरता है? तो याद रखिएगा नर्मदा नदी में। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, नर्मदा नदी। अगला क्वेश्चन है, चट्टानों का अध्ययन क्या कहलाता है? चट्टानों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों याद रखना पेट्रोलॉजी। क्या कहलाता है? पेट्रोलॉजी कहलाता है चट्टानों का अध्ययन। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगला क्वेश्चन है, झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों याद रखना लिम्नोलॉजी, ठीक है ना। झीलों का अध्ययन लिम्नोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा लिम्नोलॉजी, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना बांगर। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहा जाता है। Option B Bangar right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है, पवन द्वारा निर्मित मैदान क्या कहलाता है? पवन द्वारा निर्मित मैदान क्या कहलाते हैं दोस्तों? तो याद रखना पेदी plain. Option A right answer होगा, पेदी प्लेन कहलाते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना खादर कहा जाता है। ऑप्शन सी खादर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट दोस्तों, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो याद रखना अमरकंटक। ऑप्शन डी अमरकंटक आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों याद रखना सांगपो के नाम से। किस नाम से? याद रखना ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है। Option C Tsangpo right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? लक्षद्वीप में कुल कितने द्वीप हैं? तो दोस्तों याद रखना thirty six, option D thirty six द्वीप हैं, आप लोग याद रखना, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा नीलगिरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नीलगिरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो याद रखना दोदा बेटा। नीलगिरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है Doddabetta, option B right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है गारो खासी जैंतिया जनजातियां भारत के किस राज्य में रहती हैं? गारो खासी जैंतिया जनजातियां भारत के किस राज्य में रहती हैं? तो याद रखना मेघालय राज्य में। कहां पर है? मेघालय राज्य में रहती हैं। Option C Meghalaya right answer होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है? दोस्तों याद रखना कपास को उजला सोना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उजला सोना कहा जाता है। आप लोग याद रखना उजला सोना के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी होती है काली मिट्टी। कौन सी मिट्टी? काली मिट्टी उपयुक्त होती है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा काली मिट्टी। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है भागीरथी अलकनंदा नदी किस स्थान पर आकर मिलती है? भागीरथी नदी अलकनंदा नदी किस स्थान पर आकर मिलती दोनों? तो याद रखना ये देवप्रयाग में, ऑप्शन ए देवप्रयाग में आकर मिलती हैं, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा नीलगिरी की पहाड़ी कहां पर स्थित है? नीलगिरी की पहाड़ी कहां पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना Tamil Nadu, option C right answer होगा। नीलगिरी की पहाड़ी कहां पर स्थित है? तो याद रखना Tamil Nadu, option C right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है एमरोल्ड आइलैंड के नाम से किस द्वीप को जाना जाता है? एमरोल्ड आइलैंड के नाम से किस द्वीप को जाना जाता है? तो याद रखना आपका राइट आंसर होगा अंडमान निकोबार को एमरोल्ड आइलैंड के नाम से जाना जाता है। Option B Andaman Nicobar right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है दोस्तों जाड़े के मौसम में तमिलनाडु राज्य में वर्षा किस मानसून के कारण होती है? जाड़े के मौसम में तमिलनाडु राज्य में वर्षा किस मानसून के कारण होती है? तो याद रखना ये लौटता हुआ मानसून से होती है। ऑप्शन सी लौटता हुआ मानसून राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? तो दोस्तों याद रखना कवरत्ती, ऑप्शन ए कवरत्ती लक्षद्वीप की राजधानी है, याद रखना ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो लाइक शेयर करते हुए फटाफट आंसर देंगे। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? याद रखना कोसी नदी को।
ऑप्शन सी राइट आंसर होगा कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, आदम ब्रिज किनके बीच स्थित है? आदम ब्रिज किनके बीच स्थित है? तो दोस्तों याद रखना तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, याद रखना आदम ब्रिज तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में स्थित है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है भारत का एकमात्र सुषुप्त ज्वालामुखी किस द्वीप पर स्थित है? भारत का एकमात्र सुषुप्त ज्वालामुखी किस द्वीप पर स्थित है? तो याद रखना नारकोंडम द्वीप। ऑप्शन डी नारकोंडम द्वीप आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो दोस्तों किसको याद रखना दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा दामोदर, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी है जो पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती है? तो याद रखना ताप्ती और नर्मदा दोनों नदी पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं। ऑप्शन डी बी और सी दोनों आपका राइट आंसर होगा, ठीक है ना। ताप्ती और नर्मदा नदी पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिए अंडमान निकोबार की राजधानी कहाँ है? अंडमान निकोबार की राजधानी कहाँ है? तो दोस्तों याद रखना Port Blair. Option B right answer होगा पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार की राजधानी है, याद रखना। नेक्स्ट है देखिएगा काली मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? काली मिट्टी को किस नाम से भी जाना जाता है? तो याद रखना रेगुड मिट्टी। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा काली मिट्टी को रेगुड मिट्टी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा रेगुड मिट्टी, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है नर्मदा एवं ताप्ती नदी के बीच में कौन सी पर्वतमाला स्थित है? नर्मदा एवं ताप्ती नदी के बीच में कौन सी पर्वतमाला है? तो याद रखना सतपुड़ा पर्वतमाला। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा सतपुड़ा पर्वतमाला है स्थित है, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है देखिएगा गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा को किस नाम से जाना जाता है? गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों याद रखना मेघना के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा मेघना, आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है देखिएगा दक्षिण पश्चिम मानसून सबसे पहले भारत के किस राज्य में आकर टकराती है? दक्षिण पश्चिम मानसून सबसे पहले भारत के किस राज्य से आकर टकराती हैं? तो याद रखना केरल राज्य में। Option D Kerala right answer होगा, आप लोग याद रखना दोस्तों। नेक्स्ट है भारत में अधिकांश वर्षा किस मानसून से होती है? भारत में अधिकांश वर्षा किस मानसून से होती है? तो याद रखना दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। ऑप्शन ए दक्षिण पश्चिम मानसून राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए किस पर्वतमाला को सह्याद्री कहा जाता है? किस पर्वतमाला को सह्याद्री कहा जाता है? तो याद रखना पश्चिमी घाट को कहा जाता है सह्याद्री। ऑप्शन बी पश्चिमी घाट आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है चलिए देखिएगा काली मिट्टी का विस्तार सबसे अधिक कहाँ है? काली मिट्टी का विस्तार सबसे अधिक कहाँ है? तो याद रखना महाराष्ट्र में है। Option D Maharashtra right answer होगा। नेक्स्ट है, देखिएगा, भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जनक किसको माना जाता है? भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जनक किसको माना जाता है? तो दोस्तों याद रखना डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जनक माना जाता है। Option B doctor Homi Jehangir Bhabha right answer होगा। लाइक शेयर करते रहिए दोस्तों, लाइक शेयर करते रहेंगे और अपने दोस्तों को ये वीडियो जरूर शेयर करें। अगला क्वेश्चन आपके लिए, यूएनओ की स्थापना किस वर्ष की गई? यूएनओ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब की गई? तो याद रखिएगा 1945 में, ऑप्शन सी 1945 में यूएनओ की स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा, देश का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की स्थापना कब की गई? देश के प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की स्थापना कब की गई थी? तो याद रखना 1956 में, option C 1956, option C right answer होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, योजनाओं को अंतिम स्वीकृति या अनुमोदन किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? योजनाओं को अंतिम स्वीकृति या अनुमोदन किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो याद रखना राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा, ऑप्शन बी राष्ट्रीय विकास परिषद, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो याद रखना पंचम, और किसके द्वारा? श्रीमती इंदिरा गांधी के द्वारा पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा पांचवी पंचम, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था दोस्तों? तो याद रखिए 2012 से 2017, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी 2012 से 2017 याद रखिएगा। नेक्स्ट है, रमन अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? रमन अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना Bengaluru, option D right answer होगा। कहां पर है? Bengaluru, option D right answer होगा, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब की गई? तो याद रखना 1948 में, ऑप्शन सी 1948 में भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना की गई थी, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा, भारी जल की खोज किसने की थी? D two O deuterium oxide भारी जल की खोज किसने की थी? तो याद रखना एच सी यूरे, रासायनिक नाम याद रखिएगा दोस्तों, डी टू का रासायनिक नाम होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड और खोज की थी Harold Urey, H C Urey, option A right answer होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, प्रत्येक वर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना 24 अक्टूबर को। कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन सी 24 अक्टूबर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, यूएनओ के प्रथम महासचिव कौन थे? यूएनओ के पहले महासचिव कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? Trygve Lie Ghana. Option B Trygve Lie Ghana इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो याद रखना ट्राम्बे मुंबई। कहाँ पर है? ट्राम्बे मुंबई में स्थित है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा ट्राम्बे मुंबई, याद रखिएगा। नेक्स्ट है देखिए, नेक्स्ट है यूएनओ की कार्यकारी भाषा कौन सी है? यूएनओ की कार्यकारी भाषा कौन सी है? तो याद रखना दोस्तों अंग्रेजी, फ्रेंच दोनों है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, अंग्रेजी और फ्रेंच। ऑप्शन डी ए और बी आपका ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कौन सी पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से असफल रही? कौन सी पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से असफल रही? तो दोस्तों याद रखना कौन सी? तृतीय, तीसरी पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से असफल रही थी। ऑप्शन सी तृतीय राइट आंसर होगा, याद रखना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों याद रखना नीदरलैंड में। ऑप्शन ए नीदरलैंड आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र यूएनओ में हिंदी में भाषण देने वाले पहले व्यक्ति कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, बताना जल्दी से संयुक्त राष्ट्र में हिंदी में भाषण देने वाला पहला व्यक्ति कौन है? Atal Bihari Vajpayee. Option C right answer होगा। ऑप्शन सी अटल बिहारी वाजपेयी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है वर्तमान में यूएनओ में कुल कितने सदस्य हैं? वर्तमान में यूएनओ में कुल कितने सदस्य हैं? तो याद रखना 193, एक सौ तिरानवे। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा 193, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो देखिएगा कहाँ पर है? कलपक्कम में। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कलपक्कम में स्थित है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो दोस्तों याद रखना दो वर्ष का होता है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, टू इयर्स आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य देश होते हैं? सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य देश होते हैं? तो याद रखना राइट आंसर होगा फिफ्टीन, ऑप्शन सी पंद्रह आपका इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है रावत भाटा परमाणु विद्युत घर किस राज्य में? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कमेंट करना रावत भाटा परमाणु विद्युत घर किस राज्य में है? तो राइट आंसर हो जाएगा Rajasthan, option D right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है भारत का प्रथम परमाणु विस्फोट 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को किस स्थान पर किया गया? भारत का पहला परमाणु विस्फोट 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को किस स्थान पर किया गया? तो याद रखिए पोखरण राजस्थान में। कहां पर किया गया? 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर पर पोखरण में किया गया था। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो याद रखना हेरोड डोमर मॉडल पर। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा हेरोड डोमर मॉडल, आप लोग याद रखिए दोस्तों। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है दुनिया का पुलिस मैन किसे कहा जाता है? बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, दुनिया का पुलिस मैन किसे कहा जाता है? दोस्तों लाइक शेयर करते हुए फटाफट आंसर देंगे तो राइट आंसर होगा सुरक्षा परिषद। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा दुनिया का पुलिस मैन है सुरक्षा परिषद को कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है भारत का प्रथम भारी जल संयंत्र कहां पर स्थापित किया गया? भारत का प्रथम भारी जल संयंत्र कहां पर स्थापित किया गया? तो दोस्तों याद रखना नांगल पंजाब। कहां पर है? नांगल पंजाब में भारत का प्रथम भारी जल संयंत्र स्थापित किया गया था, याद रखिए। नेक्स्ट है देखिए, नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? याद रखना 15, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा 15, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र में सर्वाधिक बार वीटो का प्रयोग करने वाला देश कौन सा है? सबसे अधिक बार वीटो का प्रयोग करने वाला देश कौन सा है? तो याद रखना रूस, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है दोस्तों बान की मून किस देश के निवासी हैं? बान की मून निम्न में से किस देश के निवासी हैं? तो याद रखना दक्षिण Korea, option D right answer होगा, ठीक है ना। याद रखना बान की मून दक्षिण कोरिया देश के निवासी हैं, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए काकरपारा परमाणु रिएक्टर केंद्र कहाँ स्थित है? काकरपारा परमाणु रिएक्टर केंद्र कहाँ स्थित है? याद रखना गुजरात में है, option A Gujarat right answer होगा ऑप्शन ए, याद रखना। नेक्स्ट है सर्वप्रथम वीटो का प्रयोग यूएनओ में किस देश के द्वारा किया गया? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में वीटो का प्रयोग सबसे पहले किस देश के द्वारा किया गया था? तो याद रखना अमेरिका के द्वारा, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ठीक है ना। सबसे पहले वीटो का प्रयोग यूएनओ में अमेरिका के द्वारा किया गया था, याद रखना। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो दोस्तों याद रखना आपका आंसर होगा 9 वर्ष का। कितने वर्षों का? 9 वर्षों के लिए होता है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा 9 ईयर्स, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र में प्रथम महिला अध्यक्ष किसे निर्वाचित किया गया? संयुक्त राष्ट्र में प्रथम महिला अध्यक्ष किसको निर्वाचित किया गया था? तो दोस्तों याद रखना श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित को। ऑप्शन डी श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित को संयुक्त राष्ट्र संघ में पहली महिला अध्यक्ष निर्वाचित किया गया। नेक्स्ट देखिएगा, यूएनओ के कितने प्रमुख अंग हैं? यूएनओ के कितने प्रमुख अंग हैं? तो दोस्तों याद रखना छह, option C six right answer होगा, याद रखना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य होते हैं? सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो याद रखना पांच होती है, ऑप्शन बी पांच राइट आंसर होगा, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? तो याद रखना दस होते हैं, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा टेन, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है देखिए, नेक्स्ट है यूएनओ में अधिकृत भाषाओं की संख्या कितनी है? यूएनओ में अधिकृत भाषाओं की संख्या कितनी है? तो दोस्तों याद रखना छह है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा सिक्स, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है भारत में दूसरी बार परमाणु परीक्षण किस वर्ष किया गया? भारत में दूसरी बार परमाणु परीक्षण कब किया गया? तो दोस्तों याद रखना उन्नीस सौ अट्ठानवे में, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा उन्नीस सौ अट्ठानवे, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है चूका किन दो देशों की संयुक्त जल विद्युत परियोजना है? चूका किन दो देशों की संयुक्त जल विद्युत परियोजना है? तो याद रखिए भूटान और भारत, ऑप्शन ए भारत एवं भूटान, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली कब शुरू की गई? भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली कब शुरू की गई? तो याद रखना उन्नीस सौ सत्तावन में, ऑप्शन सी 1957, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सत्तावन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है भारत में कागजी मुद्रा का प्रचलन किस वर्ष हुआ? भारत देश में कागजी मुद्रा का प्रचलन किस वर्ष शुरू हुआ? तो दोस्तों याद रखना 1862, ऑप्शन ए अठारह सौ बासठ में भारत में कागजी मुद्रा का प्रचलन हुआ था, याद रखिए। नेक्स्ट है भरतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? भरतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? आप सभी देखें तो राइट आंसर होगा Tamil Nadu, option C right answer होगा तमिलनाडु राज्य का शास्त्रीय नृत्य Bharatanatyam, option C right answer होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट दोस्तों दो अक्टूबर को किस रूप में मनाया जाता है? दोस्तों दो अक्टूबर को महात्मा गांधी के जन्म दिवस को हर वर्ष अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा अहिंसा दिवस, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है देखिए, नेक्स्ट है गांधी जी ने किस घटना से दुखी होकर असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था?
गांधी जी ने किस घटना से दुखी होकर असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था? तो याद रखना चौरी चौरा कांड। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। चौरी चौरा कांड से दुखी होकर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? तो याद रखना वित्त सचिव का होता है। ऑप्शन बी वित्त सचिव राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी याद रखना। नेक्स्ट है जात्रा किस राज्य का लोक नृत्य है? जात्रा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों याद रखना पश्चिम बंगाल का। Option C Paschim Bengal right answer होगा, ऑप्शन सी याद रखना। नेक्स्ट है वर्तमान में भारत में थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? वर्तमान में भारत में थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? तो याद रखना 2011 से 2012, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ठीक है ना, ऑप्शन सी 2011 से 2012 राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, भारत में पहली बार रुपए नाम का सिक्का का प्रचलन किस शासक के द्वारा किया गया? भारत में पहली बार रुपए नाम का सिक्का का प्रचलन किस शासक के द्वारा किया गया था? तो याद रखना दोस्तों Sher Shah Suri, option B right answer होगा। Option B Sher Shah Suri right answer होगा, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्व सर्वाधिक विदेशी मुद्रा किसके आयात पर खर्च होता है? भारत का सर्वाधिक विदेशी मुद्रा किसके आयात पर खर्च होता है? तो याद रखना पेट्रोलियम पर। ऑप्शन सी पेट्रोलियम पर भारत का सर्वाधिक विदेशी मुद्रा का आयात पर खर्च होता है। Option C petroleum right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया? महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया? तो याद रखना चंपारण बिहार में। ऑप्शन ए चंपारण, ये कहाँ पर है? ये याद रखना ये बिहार में है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा चंपारण, याद रखना। अगला क्वेश्चन है किस घटना से, किस घटना के विरोध में गांधी जी ने केसर ए हिंद की उपाधि लौटाई? दोस्तों इनको ये उपाधि 1915 में अंग्रेजों के द्वारा दी गई थी, लेकिन इन्होंने वापस लौटाई जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। ये हुआ था 13 अप्रैल 1919 में जनरल डायर ने जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृतसर पंजाब में किया था, ठीक है ना। तो इसके विरोध स्वरूप महात्मा गांधी ने ये उपाधि अंग्रेजों को वापस लौटाई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रेशम का नियम का संबंध किससे? ग्रेशम का नियम का संबंध किससे है? तो दोस्तों याद रखना मुद्रा प्रचलन से। ऑप्शन बी मुद्रा प्रचलन, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, याद रखना। नेक्स्ट है महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो याद रखना Gopal Krishna Gokhale, option D right answer होगा। Option D Gopal Krishna Gokhale Mahatma Gandhi के राजनीतिक गुरु थे, याद रखना। नेक्स्ट है यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है?
यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों याद रखना कर्नाटक का। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा कर्नाटक, आप लोग याद रखिए। नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट देखिएगा, भारतीय मुद्रा निर्गमन किस प्रणाली पर आधारित है? भारतीय मुद्रा निर्गमन किस प्रणाली पर आधारित है? तो दोस्तों याद रखना न्यूनतम कोष प्रणाली पर। भारतीय मुद्रा निर्गमन न्यूनतम कोष प्रणाली पर आधारित है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है एलोरा की गुफा भारत के किस राज्य में है? एलोरा की गुफा भारत के किस राज्य में है? तो दोस्तों याद रखना महाराष्ट्र में। कहां पर है एलोरा की गुफा? महाराष्ट्र में। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा महाराष्ट्र, याद रखना। नेक्स्ट है देखिए, मुद्रास्फीति में किसको लाभ होता है? मुद्रास्फीति होने से सबसे अधिक लाभ किसको होता है? तो दोस्तों याद रखना ऋणी व्यक्ति को सबसे अधिक लाभ होता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा ऋणी व्यक्ति को मुद्रास्फीति होने से लाभ होता है, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है देखिएगा, सबसे महंगी मुद्रा कौन सी है? सबसे महंगी मुद्रा कौन सी है? तो दोस्तों याद रखना पाउंड इनमें से सबसे महंगी मुद्रा है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा पाउंड, आप लोग याद रखना। तो दोस्तों आज की वीडियो आपकी यहीं पर कंप्लीट होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करना जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करें, सभी के साथ में वीडियो को शेयर जरूर करना। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए वो भी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।